चीन में एक कहावत है कि पहाड़ के चोटी पर पहुँचने के बहुत से रास्ते होते हैं, परंतु उस चोटी से दिखने वाला दृश्य हमेशा एक समान होता है। इसी नीति के बल पर वह वैश्विक महाशक्ति बनने के स्वप्न देखता है और इसकी पूर्ति हेतु वह साम दाम दंड भेद सारी युक्तियाँ अपनाता है और इसका उदाहरण भारत से बेहतर कौन जानता है। जहाँ सारे देश कोरोना से लड़ रहे थे तो वहीं चीन ने भारत के लद्दाख क्षेत्र को ज़मीन से हथियाने की मंशा के साथ अपने सैनिकों को भेजा था। परंतु भारत ने भी अपने सेना का पराक्रम चीन को प्रेम से दिखाया और परिणाम स्वरूप आज चीन को भारत का प्रभुत्व एक बार फिर मस्तक झुकाकर स्वीकारना पड़ा है। नमस्कार, स्वागत है आपका टीएफआई पर, जो है देश का सबसे विश्वसनीय ऑल्टरनेट न्यूज़ मीडिया पोर्टल, और मैं अनिमेश पांडे आपको परिचित कराऊँगा कि कैसे भारतीय सेना के पराक्रम के समक्ष चीन को एक बार फिर डोकलाम के पश्चात झुकना ही पड़ा और कैसे इसमें यदि प्रत्यक्ष नहीं तो अप्रत्यक्ष रूप से रूस की भी भूमिका है। इससे पूर्व के हम आगे बढ़े, यदि आपको हमारे विचार पसंद आते हैं तो आप हमारे वीडियो को लाइक कर सकते हैं एवं आप हमारे चैनल और फेसबुक पेज को अवश्य सब्सक्राइब करें। तो अविलंब आरंभ करते हैं। अब गलवान घाटी में भले ही हमारे भारतीय सेना के पराक्रमी योद्धाओं ने चीनी घोचुओं को पटक पटक कर धोया हो, परंतु जिनपिंग के नन्हे मुन्ने ठहरे ढीठ के ढीठ। आज तक बेशरम चीन ने अपने सैनिकों की मृत्यु को स्वीकार तक नहीं किया। इस प्रकरण के पश्चात भारत और चीन के रिश्ते काफ़ी खराब हो चुके थे और अभी तक दोनों देशों के रिश्ते असामान्य ही हैं। इसी क्रम के पश्चात चीनी और भारतीय सैनिक पूर्वी लद्दाख में टकराव वाले गोगरा हॉट स्प्रिंग क्षेत्र में गश्त चौकी 15 पर अस्थायी बुनियादी ढांचे का निर्माण कर चुके थे और आखिरकार सोलहवें दौर के वार्तालाप के बाद दोनों पक्षों के सैनिकों का पीछे हटना प्रारंभ हो गया है। इसकी प्रक्रिया 8 सितंबर को ही प्रारंभ कर दी गई थी और दोनों पक्ष अब गश्त चौकी यानी पीपी 15 से पीछे हट चुके हैं। भारत और चीन की सेनाओं ने 8 सितंबर को घोषणा की थी कि उन्होंने क्षेत्र में गतिरोध वाले स्थानों से सैनिकों को हटाने के लिए रुकी हुई प्रक्रिया को आगे बढ़ाते हुए पीपी 15 से सैनिकों को हटाना प्रारंभ कर दिया है। एक कार्यक्रम से इतर पीपी 15 में सैनिकों से पीछे हटने के बारे में पूछे जाने पर थल सेना प्रमुख जनरल मनोज पांडे ने कहा, मुझे जाकर जायजा लेना होगा, परंतु ये निर्धारित कार्यक्रम और निर्णय के अनुसार हो रही है। सूत्रों के अनुसार टकराव वाले स्थान पर बनाए गए सभी अस्थायी ढांचों को फ़िलहाल के लिए नष्ट कर दिया गया है। अभी ये ज्ञात नहीं है कि क्या दोनों पक्ष पीपी 15 पर एक बफर जोन बनाएँगे, जैसा कि पैंगोंग झील के दक्षिणी और उत्तरी तट पर और पिछले साल गश्त चौकी 17 ए पर गतिरोध वाले बिंदुओं पर सैनिकों को हटाने के बाद किया गया था।
बफर जोन में कोई भी पक्ष गश्त करने नहीं जाता है। दोनों सेनाओं ने 8 सितंबर को प्रक्रिया की शुरुआत की घोषणा करते हुए कहा था कि जुलाई में उच्च स्तरीय सैन्य वार्ता के सोलहवें दौर के परिणाम स्वरूप गोगरा हॉट स्प्रिंग क्षेत्र से सैनिकों को पीछे हटाने पर सहमति बनी। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची ने 9 सितंबर को कहा कि पीपी 15 में सैनिकों को पीछे हटाने की प्रक्रिया सोमवार तक पूरी कर ली जाएगी। अब प्रश्न यह उठता है कि 15 दौर की बातचीत को सिरे से नकारने वाला चीन आखिर सोलहवें दौर में इतनी दरियादिली क्यों दिखा रहा है? अचानक से ड्रैगन का हृदय परिवर्तन कैसे हो गया? कहीं इसका कारण रूस तो नहीं है? हो भी सकता है। असल में इस समय रूस प्रतिबंधों के कारण आर्थिक संकट से गुजर रहा है और ऐसे में उसे भारत और चीन दोनों की ही आवश्यकता है। इसमें कोई दो राय नहीं है कि रूस भारत और चीन दोनों का ही मित्र है और ऐसे में कोई आश्चर्य नहीं होना चाहिए कि रूस ने चीन को भारत के बढ़ते प्रभाव एवं अपने हितों को ध्यान में रखते हुए चीन से इस संबंध के बारे में अवश्य बात की होगी और रूस द्वारा समझाने के बाद चीन की बुद्धि थोड़ी बहुत खुली होगी और चीन इसके लिए तैयार हुआ होगा। इसके अतिरिक्त सितंबर माह में शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का सम्मेलन भी होने वाला है, जिसे लेकर चीन भारत के रिश्तों के लिए काफी आशान्वित है। ऐसा इसलिए भी है क्योंकि उसके कुकृत्यों के कारण भारत के लोग बॉयकॉट चाइना का ट्रेंड काफी वर्षों से सफलतापूर्वक चला रहे हैं, जिसके कारण भारतीय नागरिक चीनी उत्पाद नहीं खरीद रहे और परिणाम स्वरूप चीन को काफी आर्थिक हानि हो रही है। अभी हाल ही में इसी ट्रेंड के कारण भारत की व्यापार सूची में चीन को पछाड़ते हुए अमेरिका भारत का नंबर वन ट्रेडिंग पार्टनर बन चुका है। अपने आर्थिक हितों को हानि पहुंचता देख चीन की अकल ठिकाने अवश्य आई होगी और इन सब का समग्र परिणाम यह हुआ कि चीन सोलहवें दौर के बातचीत के बाद अपने सैनिकों को पीछे हटाने पर सहमत हुआ। दूसरे शब्दों में कहे तो आ गया चीन लाइन पर, थोड़े भारत के पराक्रम से, बाकी पुतिन चचा की कृपा से।